दोस्तों, अश्विनी वैष्णव को आप लोगों ने आज से पहले शायद ही कहीं सुना हो। अश्विनी वैष्णव को कल हुए मोदी मंत्रिमंडल के विस्तार में rail mantri देश का बनाया गया है। तो आइए इस वीडियो में हम लोग जानेंगे अश्विनी वैष्णव के जीवन से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण और रोचक जानकारी। तो अश्विनी वैष्णव मूल रूप से राजस्थान पाली के जीवन कला गांव के निवासी हैं। राजस्थान में ही इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पढ़ाई की। उसके बाद आईआईटी कानपुर से बीटेक करने के बाद यहीं पे वो सिविल सर्विसेज यानी आईएएस की तैयारी करने लगे और यहीं से वो 26वीं रैंक देश में लाकर उड़ीसा कैडर के उन्नीस सौ चौरानवे बैच के आईएएस बन गए। वहाँ पर बालेश्वर और कटक जैसे ज़िलों में जहाँ पर चक्रवात तूफान जब आया तो उन उनके कार्य की बहुत ज़्यादा प्रशंसा हुई। वहाँ से वो धीरे धीरे सुर्खियों में आए और शासन प्रशासन के खास बनते चले गए। उसके बाद 2003 में वो जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी तब वो उसमें उप सचिव बना दिए गए और उसके बाद जब वाजपेयी जी का कार्यकाल समाप्त हो गया उसके बाद वो अटल बिहारी वाजपेयी जी के निजी सचिव हो गए। 2008 में अमेरिका में एक विश्वविद्यालय से फाइनेंस की एमबीए की डिग्री पूरी करने के बाद जब दोबारा से स्वदेश वापस आए तब इन्होंने उसके बाद 2011 में आईएएस की नौकरी छोड़ दी और उसके बाद निजी कंपनियों में मैनेजर और डायरेक्टर के पद पर रहे। बाद में उन्होंने अपनी खुद की कंपनी स्थापित की और अभी दो साल पहले उड़ीसा से राज्यसभा सांसद के तौर पर उनकी संसद में एंट्री हुई और उसके कुछ ही दिन पहले उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की थी और वहाँ पर समीकरण इतने अच्छे नहीं थे बीजेपी के लिए, लेकिन जो बीजेपी के जो मुख्यमंत्री थे नवीन पटनायक जी, उन्होंने भी इनका समर्थन किया जबकि वो दूसरी पार्टी के थे, क्योंकि इनके कार्य करने की कुशलता से वो परिचित थे। जब वो मुख्यमंत्री थे तब ये डीएम हुआ करते थे और इन, इनके काम से वो खुश होकर इन्होंने उनका समर्थन किया और जिससे बीजेपी वहाँ से राज्यसभा की सीट जीत के आई। तो अगर एक तरह से ये कहा जाए कि वर्तमान में जो rail mantri बने हैं वो बहुत ही कुशल और बहुत पढ़े लिखे व्यक्तित्व के धनी हैं और बिल्कुल हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि रेलवे मंत्रालय को वो एक नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। हम लोगों को याद है कि जब एक लालू प्रसाद यादव जी rail mantri हुआ करते थे उस समय रेल मंत्रालय की बहुत चर्चा होती थी, क्योंकि उन्होंने जैसा भी कुछ किया हो, आंकड़ों के खेल किए हो या जो भी किया हो, उस समय रेलवे पहली बार फ़ायदे में आया था और उसके बाद से कोई भी ऐसा rail mantri नहीं आया जिसने अपनी छाप छोड़ी हो रेलवे मंत्रालय में। तो उम्मीद करते हैं कि अश्विनी वैष्णव रेल मंत्रालय में अपने एक अलग मुकाम हासिल करेंगे और देश को और रेल मंत्रालय को नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। अपना सुझाव चैनल पर अगर नए आए हैं तो उसको सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।